Hello friends, a warm welcome to all of you. Ramanujan, RAMANUJAN'S INSTITUTE में आपका स्वागत है। और हमने इससे पहले एक जनरल होम मिनिस्ट्री का सेटअप देखा और पुलिसिंग का फोर्सेस का सेटअप क्या होता है ये देखा। और आज हम जानेंगे एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट पे, जो लोग Tripura Police के रिक्रूटमेंट को 18 नवंबर से फेस करने जा रहे हैं उनके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि वो ये सब चीज़ें जानें। और आज हम बात करेंगे state level street police bureaucracy. हो सकता है ये नाम, ये वर्ड का जो कॉन्टेक्स्ट है ये आपको थोड़ा सा नया लगे, लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग आप ये थोड़ा वर्ड्स को याद रखिए। State level street police bureaucracy मतलब आप इसका हिस्सा बनने जा रहे हो सिलेक्शन के। तो क्या होता है street level bureaucracy of police, तो हम जानेंगे आज how the police functions at grass root level और Police station PS level. आप जिस फंक्शंस में अभी इन्वॉल्व होने जा रहे हो एज ए कांस्टेबल, आपका जो रिक्रूटमेंट होगा वो एज ए कांस्टेबल होगा और you will be a part of this system. आपके इंटरव्यू के लिहाज से आपको ये जानना ज़रूरी है। तो वी विल टॉक अबाउट कि कैसे रचना होती है कि थाना ले लीजिए, त्रिपुरा में कोई भी पुलिस थाना ले लीजिए, एक थाना के अंडर में एक पर्टिकुलर एरिया आता है जो उसके अधिकार क्षेत्र में आता है और उसे कहते हैं jurisdiction of a police station. तो एक ऑफिसर इंचार्ज जो होता है, जैसे हमने जाना था कि ऑफिसर इंचार्ज ओची एक थाना के प्रमुख होते, तो वो क्या करते हैं, an officer incharge called OC is the head of the police station across the state. जितने भी थाना आप त्रिपुरा में देखते हो इनका इंचार्ज होता है ऑफिसर इंचार्ज, ओ ओसी कहता था, कहते हैं। OC controls, directs and supervises the PS staff in allocation of duties in PS jurisdiction. एक ओसी अपने जुरिडिक्शन में स्टाफ को सुपरवाइज करता है, उसकी ड्यूटी एलोकेशन करता है रोस्टर पर और सारे असाइनमेंट्स देता है बिलो हिज रैंक जो भी स्टाफ होता है। An officer in charge allocates the responsibility of beat staff और patrolling law and order duties. एक पुलिस थाने में जो लॉ एंड ऑर्डर का ड्यूटी होता है, ये एक थाने के अंतर्गत में आने वाले जितने भी एरिया है इसको पुलिसिंग के एतबार से, पुलिसिंग के लिहाज से एरिया वाइज डिवाइड किया जाता है फॉर देयर कन्वीनियंस, उसको बोलते हैं बीट। और जो Booth Level पे होते हैं पुलिस कांस्टेबुलरी इसको मैनेज करते हैं। एक बीट का एक कांस्टेबल इंचार्ज होता है और ऐसे थाना में कई सारे बीट होते हैं। तो ये बीट पुलिसिंग जो होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है ग्रास रूट लेवल पुलिसिंग के लिए।
एक कांस्टेबल जो है वो हेड कांस्टेबल को रिपोर्ट करता है और हेड कांस्टेबल जो है आंसरेबल है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और sub inspector of respective PS. थाना में कांस्टेबल के ऊपर हेड कांस्टेबल है, हेड कांस्टेबल के ऊपर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर है, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के ऊपर सब इंस्पेक्टर, SI के ऊपर इंस्पेक्टर और ऑफिसर इंचार्ज। तो जो बीट का जो मैनेजमेंट है एक एएसआई सब इंस्पेक्टर को एंट्रस्ट किया जाता है और वो कंस्टेबुलरी को हेड कांस्टेबल के through ASI sub inspector manage करते हैं, रिपोर्टिंग करते हैं। इसके लिए बीट की एक डायरी भी होती है, बीट डायरी, और उसमें सारे जो इंसिडेंसेस होते हैं कि बीट ने, बीट में कांस्टेबल ने कहाँ रिपोर्ट किया, क्या कंप्लेंट किया, क्या अटेंड किया, वो सारा नोट कर लेता है। आपने कल हायरार्की देखा था। हायरार्की में मैं ये ब्लैंक इसलिए छोड़ रहा हूँ क्योंकि वो पुराने वीडियो में हायरार्की दिया हुआ है, फिर भी मैं जस्ट आपको एक कांस्टेबल से ऊपर तक बता देता हूँ। Constable, head constable, assistant sub inspector, sub inspector, inspector, officer incharge के ऊपर DSP, deputy superintendent of police या एसडीपीओ जो सब डिवीजन का प्रमुख होता है, सब डिविजनल पुलिस ऑफिसर, उसके ऊपर एडिशनल सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, उसके ऊपर सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस जो डिस्ट्रिक्ट के एसपी होते हैं, एसपी रैंक के ऊपर डीआईजी होते हैं, deputy inspector general of police जो रेंज के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, और उसके ऊपर होते हैं IG, inspector general of police. Tripura में जो पुलिसिंग आप देख रहे हो ये IGP range system of policing बोलते हैं इसको, और ब्रिटिश ने ये इंट्रोड्यूस किया था। आज भी हमारा कॉलोनियल पैटर्न जो है अभी भी वैसे ही है, बट हमने पुलिस रिफॉर्म्स के ज़रिए चेंजेस लाए हैं हमारे ज़रूरत के अनुसार। और आईजीपी के ऊपर होता है additional director general of police, वो दो या तीन हो सकते हैं जितना बड़ा स्टेट होगा उस अनुसार। और टॉप में जो हेड करते हैं डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, वो हो गए पुलिस फोर्स के चीफ। और डीजीपी एडमिनिस्ट्रेटिवली रिपोर्ट करते हैं होम सेक्रेटरी को राज्य के, जो होम मिनिस्ट्री के अंडर में आते हैं। ये आपको रचना समझ में आ गई, इसको ध्यान रखना। अब बीट पुलिसिंग का फंक्शन क्या होता है? जैसे बताया कि एक बीट पे कांस्टेबल इंचार्ज होता है, उनको पुलिस थाना का क्षेत्र बीट्स में डिवाइडेड है, तो कांस्टेबल्स को एलोकेशन किया जाता है Booth Level पे कि ये बीट में आप पेट्रोल करोगे। अब बीट पुलिसिंग में फंक्शंस क्या-क्या होते हैं? प्रिवेंटिंग क्राइम, ये एक दायित्व होता है उनके पास कि कोई गुनाह हो रहा है उसको रोको। मेंटेनिंग लॉ एंड ऑर्डर, कोई झमेला हो रहा है, न्यूसेंस हो रहा है कोई Booth Level पे, आ, तो बीट पर जाकर रिपोर्ट करने वाला कांस्टेबल प्रयास करता है कि वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर पीसफुल है। अगर कोई ऐसी चीज़ है कि एडिक्वेट डिप्लॉयमेंट चाहिए तो वो रिपोर्ट करके ऑफिसर इंचार्ज को रिपोर्ट करता है अपने रिपोर्टिंग हेड को, और कोई एडिशनल डिप्लॉयमेंट कंटिंजेंट्स का होता है तो उसे उधर तैनात किया जाता है। तो maintenance of law and order, gathering intelligence, बहुत जगह पे ऐसे होता है कि पुलिस आपके इलाका में बीट में आपको घूमते हुए नजर आती है, तो हो सकता है कि वो कुछ काम नहीं कर रहे पर आपको ऐसे लगता होगा।
बट मोर ऑफन वो लोग लोकल इंटेलिजेंस गैदरिंग करते हैं, ये चीज़ याद रखना। रिजॉल्विंग डिस्प्यूट, एक लोकल पेटी इशू हो गया, कॉन्फ्लिक्ट होता है, तो कभी आके केस ना रजिस्टर करते हुए, कोई डायरी ना बनाते हुए, कोई जीडी एंट्री ना करते हुए वो रिजॉल्व भी कर देते हैं, तो वो रिजॉल्व कर देना। मैनेजिंग ट्रैफिक, अब जो पुलिस ऐसी होती है कि अगर बहुत ट्रैफिक जाम हो गया तो कभी-कभी कोई झमेला होता है, कोई प्रॉब्लम होता है, केओस होता है ड्यू टू ट्रैफिक जैम, तो, अ, ट्रैफिक पुलिस कांस्टेबल जो बीट पे होते हैं उसके अलावा ट्रैफिक पॉइंट्स पर कभी पुलिस भी आती है साहाଯ୍य करने के लिए, तो ये भी एक, एक बीट के अंडर में फंक्शन होता है। मेंटेनिंग कम्युनल रिलेशंस, कम्युनिटी के रिलेशंस, जिसको हम कम्युनिटी पुलिसिंग कहते हैं, ये चीज़ याद रखना। अब Police station का जो है बताओ, police at PS level is divided into two. एक होता है आपका सिविलियन पुलिस, सिविल और Armed Police, ये दो टाइप के होते हैं, एक सिविलियन पुलिस और Armed Police. सिविलियन पुलिस को आप ये भी कहते हो अनआर्म्ड, जब आपका रिक्रूटमेंट सिलेक्शन होता है तो ये वर्ड्स आपने देखा होगा। और Armed Police को आर्म्ड कंटिंजेंट भी कहते हैं, आर्म्ड कंटिंजेंट एक इन्फेंट्री की तरह काम करता है। मेला हो गया, डंडा लेके निकलो, पीटो। समझ में आ गया? तो इस तरीके से पीएस लेवल पे पुलिस भी दो तरीके से डिवाइडेड होती है, नोट कर लेना। Provincial, Provincial Armed Police, अभी ये क्या झमेला है, ये क्या बात है। Booth Level पे, पीएस लेवल पे आपने देखा कि कैसे डिवाइडेड, लेकिन डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लेवल पे भी ऐसी एक रचना है। बात करेंगे त्रिपुरा स्टेट की, तो Provincial Armed Constabulary जो होती है, this is a reserve police force at state level. State level पे एक रिजर्व पुलिस होती है। नॉर्मली इसको आईजीपी डीआईजी लेवल का officer, inspector general of police, deputy inspector general of police level का ऑफिसर कंट्रोल करता है, डायरेक्ट करता है, कंटिंजेंट्स के मूवमेंट को मोबिलाइज करने के directions time to time issue करता है whenever there is a requirement. तो कंटिंजेंट यूनिट का मूवमेंट डीआईजी आईजी रैंक का ऑफिस करता है। They are normally use for VIP duty, escort duty, election duties. आपने देखा होगा TSR, Tripura Police, पंजाब, राजस्थान जगह जगह पर इलेक्शन ड्यूटी के लिए जाते हैं, तो इस तरीके से उनको यूज़ किया जाता है। वीआईपी एस्कॉर्ट के आप मंत्री, एमपीज़ के एस्कॉर्ट आप देखते हो तो TSR कंटिंजेंट वहाँ यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल Tripura State Rifles, ये जो आर्म्ड Provincial Constabulary है एक रिजर्व पुलिस फोर्स है जो इंसर्जेंसी से स्पेशलाइज तरीके से डील करने के लिए ट्रेन की गई थी, लाई गई थी। अब न्यूट्रलाइज होने के बाद जब इंसर्जेंसी खत्म हो चुकी है तो इन्हें इस तरीके के मोमेंट्स में सिक्योरिटी डिप्लॉयमेंट में यूज़ किया जाता है। कमिंग टू डिस्ट्रिक्ट, अब डिस्ट्रिक्ट में भी आपके एसपी के कंट्रोल में District Armed Police होती है जो district superintendent of police police station के टीम को असिस्ट करने के लिए in times of crisis management यहाँ पर कंटिंजेंट जो है आर्म्ड डिस्ट्रिक्ट लेवल पर उनको डिप्लॉय करती है। This is a reserve force at district level, normally under the direction of district superintendent of police, SP rank, directs the contingent unit movement. ठीक है, they are normally used for law and order, festival duties, during strikes, protest and other emergencies. The contingents or armed unit can be mobilized. Example, armed police TSR placed under any situation of riot control. कोई झमेला हो गया, दंगा हो गया तो देखना TSR local PS armed staff के साथ में कभी रायट मैनेजमेंट के इसमें ड्रिल में चले जाते हैं कंट्रोल करने के लिए, इस तरीके के। फेस्टिवल में आपने देखा होगा दुर्गा, दुर्गा पूजा के दिए यहाँ पर आप दशमी घाट विसर्जन के इधर अलग अलग जगह पर पब्लिक एरियाज़ में, पंडाल के आसपास, क्लब के बाहर पुलिस होती है। तो ये एक आर्म्ड कंटिंजेंट वैसे डिप्लॉय की जाती है। तो इस तरीके से हमने देखा कि कैसे बीट पुलिसिंग ग्रास रूट लेवल पे होती है, Armed Police का प्रोविंशियल लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कैसे एक फ्रेमवर्क रेडी किया गया है for maintenance of law and order. शांति बहाल करके रखना ये सबसे प्रमुख भूमिका पुलिस की होती है। इसके अलावा सिविलियन पुलिस जो होती है वो इन्वेस्टिगेशन के काम भी करती है, डिटेक्शन के, इंटेलिजेंस गैदरिंग के, ये भी करती है। और Armed Police का मोर और लेस होता है एक क्राइसिस को कंट्रोल में लाना थ्रू यूटिलाइजेशन ऑफ फोर्स। तो ये होपफुली आपको थोड़ा एक क्लैरिटी मिला होगा और ये आपके इंटरव्यू में आपको थोड़ा हेल्प करेगा। और यही हमारी कोशिश है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पुलिसिंग के बारे में एक एक्सपोजर दिया जाए। तो I wish you all the best और, uh, good luck to you. Thank you. फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।